मसकार दोस्तों मिरा नाम है संदीप और आप सब का हमारे चैनल पर बोबा स्वागत है दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं लोंग गेस्ट LIC पॉल्ची के बारे में यानि कि आप LIC पॉल्ची के उपर लोन कैसे ले सकते हैं और जानेगी कौन-कौन सी LIC पॉल्ची पर आप लोन ले सकते हैं LIC पॉल्ची पर आपको कितना लोन मिल सकता है या सारी जानकरी आज हम इस वीडियो में आपको देने वाले हैं तो आप इस वीडियो को पूरा देखें कई स्क्रिपना देखरें तो चलिए स्टार्ट करते हैं दोस्तों वैसे तो मैं लोन लेने के बिल्कुल भी हक में नहीं हूँ लेकिन कभी-कभी हमारी लाइफ में या फैमिली में कुछ ऐसी प्रॉलम आ जाती है या फिर कोई अमर्जसी आ जाती है जिसमें हमें पैसों की सक्स जरूरत होती है ऐसी हालत में जब हमें कहीं से पैसा मिलता नहीं है ना दोस्तों से ना रिष्टदारों से ऐसे में हमारे पास एकी ओप्शन बसता है वो होता है परसल लोन का परसल लोन की जब बात आती है तो personal loan का जो rate of trust होता है वो 18% से 20-25% तक होता है ऐसे में अगर आपने invest कर रखा है LIC policy में तो वो LIC policy आपको loan दिला सकती है वो भी काफी come interest rate पर तो सबसे पहले जान लेते हैं कि आप अपनी policy पर कितना loan ले सकते हैं इसमें जो आपको loan मिलता है वो आपकी policy को गिरिवी रखकर दिया जाता है जब कोई bank आपकी policy को गिरिवी रखकर loan देता है तो bank दोरा यह देखा जाता है कि आपकी policy की standard value कितनी है जितनी आपकी policy की standard value होगी उसका 90% आपको loan मिल जाता है तो यहाँ पर अगर हम धारण के तोर पर समझें तो माल लेते हैं कि आपकी policy की standard value एक लाग रुपे है तो आपको अपनी policy पर 90% के इसाब से 90,000 का loan ही मिल पाएगा इससे जादा नहीं मिल पाएगा इसमें आपको सबसे बड़ा फैदा ये होता है कि जो इसका rate of interest होता है वो बहुत ही कम होता है और 11% के interest rate पर आपको यह loan मिल जाता है जैसे कि मैंने आपको पहले ही पताया है कि personal loan का जो interest rate होता है वो 18% से 25% के बीच होता है अलग-लग banks का अलग-लग rate of trust होता है लेकिन अगर आप policy के against loan लेते हैं तो आपको 9-11% के बीच में rate of trust लगता है तो इस loan में लगबग आपको 7-8% कम interest rate बढ़ना होता है यह तो था इस loan का पहला फैदा दूसरी बात जब आप किसी bank से loan लेने जाते हैं तो सबसे पहले आपका civil score की rating है वो देखी जाती है अगर आपका civil score खराब है या कम है तो आपको loan नहीं मिल पाता है लेकिन अगर आप LIC policy पर loan लेने जाते हो तो आपका civil score नहीं देखा जाता है जैसे कि मैंने आपको पहले बताया कि यह loan आप अपनी policy को गिरीवी रखकर ले रहे होते हैं और वो भी आपकी policy का slender value का 90% ही loan आपको दिया जाता है तो ऐसे में आपका civil score नहीं देखा जाता है और इस loan का सबसे बड़ा फैदा यही है कि चाहिए आपका civil score कम हो या खराब हो यहाँ आपका कोई भी background नहीं देखा जाता है कि आपने पहले कितने loan ले रखे हैं कितनों की किस्ते बरी हैं कितनों की किस्ते आपने नहीं बरी हैं बैंक से यह सारी details में नहीं देखता है जब आप अपनी policy पर loan ले रहे होते हो और क्योंकि bank आपकी policy value का 90% ही आपको loan देती है तो इसमें bank का भी फैदा होता है और आपका भी फैदा होता है क्योंकि आपको यह loan बीना formalities के बड़ी असानी से मिल जाता है क्योंकि आप अपनी policy को गिरिवी रखकर यह loan ले रहे होते हो तो इसका process भी बहुत ही fast होता है बाकी loan में आपको grantor चाहिए होता है दो reference चाहिए होते हैं जब भी आप loan लेने जाते हैं तो minimum आपसे दो reference मांगे जाते हैं आपकी background check की जाती है कि आपने जो documents दिये हैं वो सही है या नहीं आपने जो अपना address proof दिया है वहाँ पर आप रहते हो या नहीं रहते हो यहाँ तक कि आप जहाँ पर job करते हो वहाँ phone करके पूछा जाता है आपकी inquiry की जाती है कि आप वहाँ पर काम करते हो या नहीं करते हो तो जब आप अपनी policy पर loan लेते हो तो यह सारी inquiry नहीं होती है तो जो इसका process होता है वो बड़ा असान होता है और आपको 2-3 दिन में ही loan का पैसा मिल जाता है और इस loan की दूसरी खास बात ही है कि इस loan पर कोई भी processing fees नहीं लगाई जाती है यानि कि LIC आपको इस loan की उपर कोई भी processing fees का पैसा आपसे नहीं लेती है और इसकी तीसरी खास बात ही है कि अगर आप कोई prepayment इस loan में करते हैं तो इस पर कोई भी charges नहीं लगाई जाते हैं काहिए सारे banks जो हैं वो 2-4% prepayment पर charges लगाती है जब आप loan की prepayment करते हैं तो कहने का मतलु है कि अगर आप अपनी policy पर loan लेते हैं तो prepayment करने पर कोई भी addition charges नहीं लगाई जाते हैं लेकिन यहां मैं आपको बताना चाहूँगा कि आप prepayment 6 मिने के बाद ही कर सकते हैं यानि कि जब आप की 6 EMI भरी जा चुकी हो और आपके loan के 6 मिने हो गए हो तब ही आप prepayment कर सकते हैं और आप फुल पेमन करके अपने loan को बंद भी करवा सकते हैं लेकिन इसके लिए आपको 6 मिने का बेट करना होता है आप जान लेते हैं कि आप अपनी policy पर loan कब ले सकते हैं तो यहां मैं आपको बताना चाहूँगा कि आप अपनी policy पर 3 साल बाद ही loan ले सकते हैं यानि कि आपकी policy को लिए होए 3 साल का time हो गया हो और आपने regular 3 साल policy का जो premium है वो भरा हो तब ही आप अपनी policy पर loan ले पाएंगे तो यहां तक आप समझ गए होंगे कि आपकी जो policy है वो 3 साल प्राणी होनी चाहिए उससे पहले आप loan नहीं ले सकते हैं और इस loan में आपको policy के slender value का 90% loan ही मिल सकता है और मैं आपको इसमें एक और बाब तना चाहूँगा कि जो policy है वो slender value वाली policy ही होनी चाहिए कोई term policy नहीं होनी चाहिए किसी भी term policy पर आपको यह loan नहीं मिलेगा क्योंकि term policy में आदमी मृत्तु के बाद policy का जो पैसा है उनकी family को दिया जाता है term policy holder की अगर मित्यू नहीं होती है maturity की उद्रान तो maturity पर कोई भी benefit term policy holder को नहीं मिलता है इसलिए term policy की surrender value नहीं होती है अब जान लेते हैं कि आप कौन-कौन सी policy पर loan ले सकते हैं तो हमने आपको screen पर सारे policies के नाम share कर दी हैं जैसे कि जीवन लाब, new जीवन अनन्द, जीवन रक्षक, जीवन लक्षय, जीवन प्रगत्ती यह सारी policies हैं जिनकि यह guest आप loan ले सकते हैं तो दोस्तों यह loan आपको बहुत ही कम ब्याज पर मिल जाता है और इस loan को लेने के लिए आपको कोई ज़्यादा formalities भी नहीं करनी होती है और आपको यह loan बड़ी असानी से मिल जाता है तो आज की वीडियो में बस इतना ही जानकरी अच्छी लगी हो तो लाइक करें और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें आपने दोस्तों में और इस्तिदरों में ताकि यह जानकरी और लोगों तक भी पहुंच सके अगर आप हमारी वीडियो को पहली बार देख रहे हैं या फिर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो नीचे आ रहे लाल बटन को दुबा कर सब्सक्राइब कर ले और साथ ही बेल अनकर को भी प्रेस कर दे ताकि हमारी सबी आने वाली वीडियो के बारे में आपको नोटिफिकेशन मिलता रहे मिलते हैं सोटे से ब्रेक के बाद जैहिन